तो इस वीडियो में हम करेंगे 6.4 के जो बाकी हमारे पास क्वेश्चन रहते हैं, तो रिमेनिंग क्वेश्चन है एक्सरसाइज नंबर 6.4 का क्वेश्चन नंबर 11। अब इसकी स्टेटमेंट में वो कह रहा है the sum of nine term of an AP is 177 and its eighth term is 31, find the series. अब वो हमें कह रहा है कि नाइन टर्म ऑफ एपी, इसका तो मतलब है कि ए नाइन, लेकिन यहाँ पे उसने जिक्र किया सम ऑफ नाइन टर्म मतलब एस नाइन। तो एस नाइन वो कह रहा है sum of nine term of AP is 171, जो एस नाइन है वो क्या है 179 एंड इट्स एट्थ टर्म। उसने अब स्पेसिफाई किया है कि और इस सीरीज की जो एट्थ टर्म है वो हमारे पास क्या है, जो ए एट है वो है 31। अब हमें अंदाज़ा हो गया कि ये एस एट होता तो इतना कम डिफरेंस, ज़्यादा डिफरेंस ना होता। ए एट है, ए एट का मतलब है सारी पिछले सीक्वेंस जमा हुई हैं, तो वो जो नौवीं सीरीज है वो बहुत ज़्यादा बन गई है। अब हमें एस एन का फॉर्मूला पता है। एस एन हमारे पास यहाँ पे फाइनल वैल्यू क्या है, नाइन्थ टर्म हमारे पास सबसे आखिरी टर्म है ना, तो नाइन्थ टर्म ही हमारे पास एस एन है। एस एन का मतलब एन क्या है हमारे पास 9। तो थोड़ा सा ये ज़हन में रखने वाली बात है, एस एन नाइन ही हमारे पास क्या है एस एन। तो S N is equal to N over two plus two A one plus nine minus one into D is equal to one seventy one. या ये नेक्स्ट स्टेप में कर लेते हैं क्योंकि वन सेवेंटी वन नीचे वाले स्टेप में थोड़ा सा हम ज़्यादा स्पेसिफाई होके लिख देंगे। तो वन सेवेंटी वन है हमारे पास, तो ये हमारे पास क्या है N over two, two A one plus nine minus one eight हो जाएगा, तो एट डी। तो ये थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो गया हमारे पास आ गया। इसे हम इक्वेशन 1 का नाम दे लें।
या बल्कि इसको थोड़ा सा मज़ीद और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, एन की वैल्यू भी पुट कर देते हैं, तो ये हमारे पास हो जाएगा two A one plus eight D is equal to one seventy one. इससे ज़्यादा इसको सोल्व अभी तक नहीं किया जा सकता, और अगर किया जा सकता है तो उसका एक तरीका और है कि ये कॉमन भी इसी बारी में ख़त्म कर लिया जाए, ए वन प्लस फोर डी। ये अब इस स्टेप तक हमारे पास आंसर आ चुके हैं। जबकि हमारे पास जो दूसरा स्टेप है उसे हम क्या कह सकते हैं, अगर हमें ए एट लेना हो तो ए एट को बनाने का दूसरा तरीका ये A one plus seven D, यहाँ तक हम इसे लिख सकते हैं। ए एट की वैल्यू भी हमें पता है कि वो क्या है, thirty one, A one plus seven D. तो इसे हम इक्वेशन नंबर वन का नाम दे सकते हैं। तो इसे भी हमने कुछ नाम देना था तो इसे वन कह लेते हैं और इसे टू कह लेते हैं। अब अगर देखा जाए तो दोनों इक्वेशंस को हम सोल्व करके कुछ ना कुछ तो बना ही सकते हैं। तो इस इक्वेशन को थोड़ा सा हम इसके बाद वाला सिंप्लीफाई करके ही इक्वेशन नंबर वन का नाम देते हैं, मतलब कि इसके नीचे वाले स्टेप को नाइन इधर ला के वन सेवेंटी वन से डिवाइड कर देते हैं। अब हमारे पास कुछ A one plus four D और इधर A one plus seven D कुछ बराबर की फॉर्म आ गई है। ए वन ए वन हम कैंसिल आउट कर देंगे और बाकियों को सोल्व करके कोई ना कोई हमारे पास आंसर आ ही जाएगा। अब हम यहाँ पे वन सेवेंटी वन को नाइन पे डिवाइड कर लेते हैं तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा नाइनटीन। तो चलो हमारे पास बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई फॉर्म हो गई है। हम क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट इक्वेशन टू फ्रॉम वन, हमारे पास वन पहले लिख लेते हैं, A one plus four D is equal to nineteen, और टू हम बाद में लिख लेते हैं A one plus seven D is equal to thirty one. अब साइन चेंज हो गया, माइनस हो रहा है, माइनस होगा तो ये वन उड़ जाएगा, ये minus three D is equal to minus thirty one plus nineteen, ये हमारे पास आ जाएगा माइनस ट्वेल्व, माइनस माइनस से कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री वन दा थ्री, थ्री फोर दा ट्वेल्व। बाकी नेक्स्ट पेज पे कर लेते हैं, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा डी इज इक्वल टू फोर। अब हमारे पास डिफरेंस आ गया है, अगर डिफरेंस आ गया तो ऑटोमेटिकली हमारे पास ए वन भी आ जाएगा। हमने इक्वेशन में एक इक्वेशन छोड़ी थी A one plus seven D is equal to thirty one, अगर याद हुई इक्वेशन नंबर टू थी हमारे पास, तो हमने इस इक्वेशन में डी की वैल्यू पुट कर दी, A one plus seven four equal to thirty one, four seven है ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट दूसरी तरफ जाके माइनस ट्वेंटी एट हो जाएगा। तो ए वन की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, ए वन की वैल्यू हमारे पास आ गई थ्री। अब ए वन की भी हमारे पास वैल्यू आ गई, डिफरेंस की भी हमारे पास वैल्यू आ गई। अब हमारे पास किसी भी चीज़ की वैल्यू निकालना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं रहा, लेकिन हमारे पास सीरीज़ भी यहाँ पे छोटे से स्टेप के बाद हम ख़त्म कर देंगे। तो आइए वो स्टेप देख लेते हैं कि वो स्टेप हमारे पास है क्या। तो हमारे पास सीरीज़ के लिए हम ए टू निकाल लेते हैं पहले और ए थ्री निकाल लेते हैं, क्योंकि मिनिमम तीन तो हमारे पास वैल्यूज़ चाहिए ही होंगी सीरीज़ निकालने के लिए। ए टू क्या होगा, ए वन प्लस डी, और ए थ्री क्या होगा, A one plus two D. अब ए वन प्लस डी क्या होगा, ए वन हमारे पास थ्री है प्लस डी फोर, तो ये हमारे पास सेवन हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास ए वन के है थ्री, टू डी हमारे पास क्या हो जाएगा, टू फोर दा एट, थ्री प्लस एट इलेवन। तो सिंपली हमारे पास सीरीज़ क्या होगी, the series is three plus seven plus eleven plus up to so on. और आगे हम जिक्र कर भी सकते हैं एंड टाइम, या जिक्र ना भी करें तो हमारे पास ये सवाल का एंड आ गया है। सवाल थोड़े लेंथी जा रहे हैं, लेकिन कम से कम हमें इतना पता है कि हमारे पास इसमें किसी किस्म का कोई डाउट नहीं बच रहा, डाउट बिल्कुल हमारे पास क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आ जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में हमारे पास है the sum of three numbers in an AP is 24 and their AP is 24 and their product is 440. Find the numbers. थोड़ा सा लेंथी, बल्कि ज़्यादा लेंथी आप इसे कह सकते हैं इस एक्सरसाइज का सवाल अभी तक का, क्योंकि अभी तक इतना लेंथी सवाल कोई भी नहीं आया। तो थोड़ा सा आपने इसे अच्छे तरीके से समझ लेना है।
तो हम कह रहे थे कि हम इसे समझ लेते हैं, तो थोड़ा सा समझने के लिए आप इसे पहले तो ये देख लें कि स्टेटमेंट हमारे पास क्या है। कहता है sum of three numbers in an AP is 24। हमारे पास जो तीन नंबरों का आपस में सम है, तीन नंबरों को हम प्लस कर रहे हैं तो उसका आंसर क्या आ रहा है 24। लेकिन जब उन्हीं तीनों को हम, ये हमारे पास शायद दोबारा लिखा गया है तो हम इसे कट कर देते हैं एंड, लेकिन जब हम उन्हीं तीनों नंबरों का प्रोडक्ट ले रहे हैं, तीनों को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तीन नंबरों को प्लस किया आंसर 24 है, तीन को मल्टीप्लाई किया तो आंसर क्या आ रहा है, उन्हीं तीनों को मल्टीप्लाई करने में 440। वो कह रहे हैं नंबर ये तीनों कौन कौन से हैं। सवाल दिखने में लेंथी है लेकिन आंसर बड़ा छोटा सा है अगर इसे समझ के किया जाए। वो कह रहा है अभी तो लाजमी बात है हमने फ़र्ज़ ही करना है, लेट कर लो, सपोज कर लो, जो भी करो एक ही बात है। सपोज नंबर आर, हमारे पास नंबर क्या हैं, फ़र्ज़ करते हैं मेन नंबर ए है, एक हमारे पास ए में से एक कम है और एक हमारे पास ए में एक ज़्यादा है, तीन नंबर हमारे पास हैं। इसे हमने इक्वेशन नंबर वन का नाम दे लिया। अब वो सेकंड फॉर्म में उसने हमें अगर स्टेटमेंट पे वापस आ जाओ, वो कह रहा है तीन नम, तीनों नंबरों का सम क्या है 24, तो हम सम की फॉर्म में लिख लेते हैं, सम इज इक्वल टू, अब तीनों नंबरों को पॉजिटिव फॉर्म में देना है, ए माइनस डी, ब्रैकेट्स में लगाने का मकसद ये है कि तीनों हमारे सेपरेट ही रहें। वो कह रहा है तीनों नंबरों का सम किसके बराबर है 24 के, इसे इक्वेशन नंबर टू का नाम दे लेते हैं। फिर वो नेक्स्ट में क्या कह रहा था, अगर तीनों का प्रोडक्ट लो तो वो बराबर आ रहा है 440 के, तो तीनों के प्रोडक्ट को वो कह रहा है हमने अब तीनों को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, ए माइनस डी फिर ब्रैकेट ए और फिर ब्रैकेट ए प्लस डी, तीनों का जो प्रोडक्ट है वो 440। ऐसे इक्वेशन नंबर थ्री का नाम दे लेंगे। अब अगर हमारे पास इक्वेशन नंबर टू ली जाए फ्रॉम इक्वेशन टू, इसे मज़ीद सिर्फ सोल्व कर रहे हैं हम, ज़्यादा कुछ नहीं कर रहे। ए माइनस डी पहले स्टेप में सिर्फ हम ब्रैकेट्स नहीं लिख रहे और कोई माइनस का साइन नहीं था जिसकी वजह से कटिंग भी किसी चीज़ की नहीं हुई। Minus D plus D cut out हो गए, A plus A plus A, three A is equal to twenty four, A इधर ही रहा, थ्री उधर जाके डिवाइड हुआ तो हमारे पास थ्री वन द थ्री, थ्री एट द ट्वेंटी फोर। अब थोड़ा सा इसे आगे लेके चलते हैं, ए इज इक्वल टू एट, इसे हमने इक्वेशन नंबर फोर का नाम दे लिया।
पुट इन इक्वेशन, आप टू में भी पुट कर सकते हैं, थ्री में भी पुट कर सकते हैं, ये अब आप लोगों की अपनी मर्ज़ी है। हम इसे थ्री में पुट कर लेते हैं। Put in equation number three, तो थ्री में पुट किया तो ये हमारे पास आ गई एट माइनस डी, एट और eight plus D is equal to four forty. अब ये एट इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके हमने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया है। तो सारे आपस में मल्टीप्लाई, लेकिन वो सिंगल नंबर था, इजीली मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसीलिए हमने उसे सेपरेट कर दिया। इससे थोड़ा हमें easy रहेगी, जो बहुत ज़्यादा हमारे पास हेल्दी अमाउंट हो जाना था नंबर का, वो होने से हमारे पास बच गया, और कटिंग होने के बाद हमारे पास नंबर बल्कि स्मॉल होंगे, ना कि लार्ज स्केल पे जाएंगे। A minus B A plus B, A square minus B square का फॉर्मूला है हमारे पास ये, तो ये हमारे पास ये आंसर आ गया। डी हमारे पास वहाँ पे हम डी स्क्वायर ले जाएंगे और फिफ्टी फाइव इधर ले आएंगे। यहाँ तक हमारे पास ओके है सवाल। तो हमारे पास अभी तक का सवाल था D square is equal to nine. जब इसका स्क्वायर रूट लेके इसको ख़त्म करेंगे तो ये हमारे पास बचेगा डी और ये प्लस माइनस नाइन। अब हम थोड़े थोड़े करके स्टेप स्किप करना शुरू हो गए हैं, लेकिन ये बेसिक बेसिक स्टेप हैं, इसीलिए इनकी कोई इतनी वर्थ नहीं है, ना इसको इतना दिल पे लेना है। अब हमारे पास दो हैं, एक तो हमारे पास डी है, ये प्लस की साइड वाला, सॉरी हमारे पास नाइन था, तो जब इसका स्क्वायर रूट लिया तो ये हमारे पास थ्री रह गया। अब एक थ्री था हमारे पास प्लस की साइड का और एक थ्री था हमारे पास माइनस की साइड का, दो हमारे पास डी थे। अब इसे अगर हम इक्वेशन में पुट करें, अगर आप इसे हम इक्वेशन में पुट करें, हम इक्वेशन नंबर फोर ले लेते हैं जो सबसे हमारी सिंपलेस्ट इक्वेशन थी। इक्वेशन नंबर हम यहाँ से ले लेते हैं फोर भी नहीं, इसे हम सिंपल फर्स्ट इक्वेशन में पुट करते हैं। जो हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन थी सिंपल हम उसमें पुट करेंगे और हमारे पास नंबर आ जाएंगे। फर्स्ट इक्वेशन थी हमारे पास A minus D comma A comma A plus D. As it is हमारे पास यहाँ पे भी सेम थी, A minus D comma A comma A plus D. यहाँ पे अगर माइनस के नंबर पुट करें तो हमारे पास क्या आता है, eight minus three comma eight, eight plus three, और यहाँ पे हमारे पास नंबर आ जाएंगे फाइव एट और इलेवन। यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे अब हमारे पास हो जाएगा eight minus minus three comma, क्योंकि ए हमारे पास फिक्स है एट और eight plus minus three, eight plus three eleven हो गया, ये एट हो गया और ये एट माइनस थ्री फाइव हो गया। तो सेम नंबर आए यहाँ तक हमारे पास सवाल सोल्व।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, क्योंकि एक्सरसाइज का ये शायद लास्ट क्वेश्चन है, बल्कि इसके बाद हमारे पास एक और क्वेश्चन है, तो इसको जल्दी वीडियो भी ख़त्म करते हैं और क्वेश्चन भी ख़त्म करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 15 है हमारे पास, find four numbers in AP whose sum is 32 and the sum of whose square is 276। वो कह रहा है हमारे पास जो चार नंबर हैं उनका सम मिलके आ रहा है 32, और वो कह रहा है जो इनके सम का स्क्वायर लो तो हमारे पास आ रहा है 276। सम करो चारों का तो 32, और सम उसका स्क्वायर करो तो हमारे पास आ रहा है 276। यहाँ पे भी हम लास्ट की तरह ही टेक्निक यूज़ कर लेंगे। सपोज या लेट नंबर्स आर, या फिर यहाँ पे आप 4 भी लिख सकते हो, 4 नंबर्स आर या फिर नंबर्स आर। वो क्या हम कह लेंगे ए माइनस थ्री डी, दूसरे को हमने कह लिया ए माइनस डी, फिर कह लिया हमने ए प्लस डी, फिर हमने कह लिया ए प्लस थ्री डी। इसे इक्वेशन नंबर 1 का नाम दे लिया। अब हमने सारे नंबर ओड में रखे हैं, इवन में कोई नंबर भी नहीं रखा। इसे रखने से हमारे पास जवाब easy हो जाएगा, निकाल, जवाब निकालना आसान हो जाएगा, इसीलिए हम सारे ओड नंबर का यूज़ कर रहे हैं। 3 1 1 3, एक 1 और 3 प्लस का, एक 1 और 3 माइनस का। इवन रखते तो मे भी हमारे लिए थोड़ा ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, इवन और इकट्ठे होते, तो इसलिए हम इसी तरीके से ही चलेंगे। अब वो कह रहा है कि ये इनका सम था चारों नंबर्स का, वो क्या था 32। लो जी सम कर लेते हैं सबका, A minus three D plus A minus D plus A plus D plus A plus three D. वो कह रहा है ये कितना था हमारे पास 32, और सेम वो कह रहा है इनका मल्टीपल हमारे पास या प्रोडक्ट कितना था 276। प्रोडक्ट नहीं हमारे पास इनका जो स्क्वायर का सम था। अब इनके स्क्वायर का सम किस तरह, ये नहीं करना कि सारों का होल स्क्वायर ले लेना, सेपरेट सेपरेट स्क्वायर है इसका। वो कह रहा है and the sum of whose square, ये हु स्क्वायर था, ये होल स्क्वायर लिखा गया है। The sum of squares, the sum of squares में क्या होगा, सारों का सेपरेट सेपरेट सम है और सेपरेट ही स्क्वायर है।
होल स्क्वायर ले लेंगे तो वैल्यू बहुत बड़ी और काफ़ी ज़्यादा लार्ज हो जाएगी। सेपरेट स्क्वायर है और सवाल में उसने जिक्र यही किया है। थोड़ा सा स्टेटमेंट सारे ये समझने वाले सवाल हैं और वो ज़्यादा आसान हमारे लिए ये है कि कोर्स हमारे पास सिंप्लीफाई या कम होने से हमें टाइम काफ़ी ज़्यादा है और कोर्स हमारे पास पिछले सालों की निस्बत काफ़ी कम है कवर करने के लिए। ऑन सिंप्लीफिकेशन, तो हमने जब इसको सिंप्लीफाई किया पहली पूरी स्टेटमेंट को, अगर इसे सिंप्लीफाई करो, यहीं पे आपको बता दूं ज़्यादा लेंथी फॉर्म में नहीं जाएंगे, प्लस के साइन हटेंगे, सारी ब्रैकेट्स हट जाएंगी, तो हमारे पास प्लस थ्री डी बचेगा, माइनस थ्री डी से उठ जाएगा, माइनस डी बचेगा, प्लस डी से उठ जाएगा, तो चार ए बचेंगे, चारों प्लस हो जाएंगे। Four A is equal to thirty two, four A is equal to thirty two. अगर आप ए प्लस थ्री डी को देखो और ए माइनस थ्री डी के होल स्क्वायर को देखो तो आपको पता होगा कि हमारे पास इसमें भी कटिंग होनी है और इसकी वैल्यूज़ में भी कटिंग होनी है। इसका जो माइनस टू ए बी आएगा इसके प्लस टू ए बी से कटेगा, इसका माइनस टू ए बी इसके प्लस टू ए बी से कटेगा। ठीक हो गया। तो हमारे पास इसमें वैल्यू बचेगी A square plus three square D square, इसमें वैल्यू बचेगी A square plus D square, इसमें वैल्यू बचेगी A square plus D square, इसमें बचेगी A square plus nine D square, और इसमें भी A square plus nine D square, A square plus A square plus A square plus A square, कितना बन गया फोर ए स्क्वायर। और ये क्या nine D square nine D square eighteen, eighteen और one one A one one D square, तो ये हमारे पास बन जाएगा ट्वेंटी डी स्क्वायर। तो इसको थोड़ा सा हमने सिंप्लीफाई कर दिया, ये आपको आर्जी तौर पे समझा दिया कि इतने ज़्यादा स्टेप्स जो हम सेपरेट सेपरेट ऐड करें, अगर आपको सिंप्लीफाई फॉर्म में आंसर बताऊं तो हमारे पास ये आएगा। तो इसे हम इक्वेशन नंबर अभी वक्ती तौर पे पहले हमारे पास ये थे, इसे टू का नाम दे लिया और इसे थ्री का नाम दे लिया। अब इसमें से हम बल्कि ए का आंसर भी निकाल सकते हैं, four one the four, four eight the thirty two. तो ये हम यहाँ पे हमारे पास ए का आंसर डायरेक्टली आ गया। अगर हम इसे पुट करें इक्वेशन नंबर थ्री में तो हमारे पास काफ़ी हद तक डी का आंसर, बल्कि डी का आंसर हमारे पास आ ही जाएगा। तो हम पुट बी से कर लेते हैं, पुट इन इक्वेशन थ्री। जब जब हमने इसे इक्वेशन थ्री में पुट किया तो हमारे पास वैल्यू क्या थी फोर ए स्क्वायर, तो ए हमारे पास क्या आया है एट, ट्वेंटी यहाँ पे हमारे पास था plus twenty d square is equal to two seventy six, four eight eight sixty four plus twenty d square is equal to two seventy six, two seventy six ये हमारे पास हो गया two fifty six plus twenty d square, two seventy six minus two fifty six हो गया, यहाँ पे सिर्फ बचा ट्वेंटी डी स्क्वायर। तो ये हमारे पास आंसर आ गया ट्वेंटी, और ये फिर ट्वेंटी डी स्क्वायर, तो ये ट्वेंटी इधर ट्वेंटी से आगे डिवाइड हुआ, तो अगर देखा जाए तो हमारे पास सवाल बहुत ज़्यादा ही सिंप्लीफाई हो गया, d square is equal to one, और अगर ये देखा जाए तो d is equal to plus minus one. फिर से हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, d is equal to one, d is equal to minus one. अब अगर इसे पुट किया जाए इक्वेशन नंबर वन में, put in one, put in one, तो जब इसे इक्वेशन वन में पुट करेंगे तो हमारे पास इक्वेशन क्या थी, ए माइनस थ्री डी, ए की वैल्यू क्या है एट माइनस थ्री और डी की वैल्यू क्या है हमारे पास वन, तो वो ऑटोमेटिकली हमारे पास प्लस वन था तो प्लस वन में ही हम रहेगा ज़्यादा। फिर ए माइनस डी, तो फिर टी साइन वही था तो वही रहने देते हैं। फिर था हमारे पास a plus d, eight plus one, फिर कॉमा, फिर a plus three d, eight plus three, और थ्री डी था तो थ्री वन था थ्री, एट माइनस थ्री फाइव आ गया हमारे पास, एट माइनस वन सेवन आ गया हमारे पास, एट प्लस वन नाइन आ गया हमारे पास, और ये इलेवन आ गया। यहाँ पे अगर देखा जाए तो थोड़ा सा चेंज है, ये हमारे पास ए माइनस थ्री डी, लेकिन माइनस और थ्री, लेकिन डी हमारे पास क्या है माइनस वन। फिर हमारे पास ए माइनस डी, अब माइनस और डी का जो माइनस है वो हो जाएगा प्लस, तो एट प्लस वन आ गया। फिर एट, फिर प्लस डी था लेकिन ये डी माइनस है तो माइनस वन आ गया। उसके बाद एट, फिर प्लस थ्री था लेकिन प्लस थ्री डी था लेकिन ये माइनस है तो माइनस थ्री आ गया। तो हमारे पास ये आंसर आ गया माइनस थ्री वन दा थ्री माइनस थ्री और sorry minus minus plus eight plus three eleven, ये नाइन आ गया हमारे पास, ये सेवन आ गया और ये हमारे पास फाइव आ गया। तो हम, ये हमारा आंसर इधर तक complete है। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन देख लें और इस वीडियो को भी ख़त्म करते हैं और इस एक्सरसाइज को भी ख़त्म करते हैं। तो हमारा जो एक्सरसाइज नंबर 6.4 का लास्ट क्वेश्चन रहता है वो है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर वो 16 में हमसे कह रहा है find five numbers in AP, five numbers in AP. AP में फाइव नंबर्स फाइंड करें whose sum is 25 and sum of whose square is 135। वो कह रहा कोई से पांच ऐसे नंबर हैं इसमें जिनका जो सम है वो तो है 25, जबकि इनके जो स्क्वायर है उसका सम क्या है 135। तो आइए हम लेट कर लेते हैं फिर से। Suppose five numbers are A minus two D, ये पहला नंबर हम लेट कर लेते हैं, ए माइनस डी, फिर ए, फिर ए प्लस डी और ए प्लस टू डी। अब वो कह रहा था इसका सम हमारे पास क्या है 25, तो A plus two D plus, sorry हमारे पास माइनस टू डी था, A minus D plus A plus A plus D plus A plus two D is equal to twenty five. अब उसने हमें एक और चीज़ कही थी कि इनका जो प्रोडक्ट है, मतलब सारी चीज़ें ये multiply, sorry sum of square, sum of square कैसे आएगा, ए माइनस टू डी का square plus A minus D का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर प्लस ए प्लस डी का square plus A plus two D का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या था 135। अब ये दोनों चीज़ें हमारे पास आ गई। अब अगर इक्वेशन नंबर इससे हमारे पास अगर वैल्यू निकालनी हो तो देखा जाए तो यहीं पे थोड़ा सा हम इसे सोल्व कर लेंगे, minus two D plus two D से कट जाएगा, डी माइनस डी से कट जाएगा, बचेंगे तो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ पाँच ए, वो किसके बराबर होंगे 25 के। तो five A is equal to twenty five, five one the five, five five the twenty five, तो ए का आंसर हमारा क्या आ जाएगा इज इक्वल टू फाइव। जबकि इस इक्वेशन से अगर हमारे पास देखा जाए, यहाँ पे हमारे पास बचेगा स्क्वायर जो complete हो जाएगा माइनस टू ए बी, यहाँ से बचेगा प्लस टू ए बी, तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, यहाँ से बचेगा plus two A D minus two A D, ये भी कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो टोटल हमारे पास अगर बचेंगे तो क्या बचेंगे, A square, A square, A square, A square, A square और A square, five A square, five A square. और जो दूसरी चीज़ हमारे पास बचेगी वो क्या बचेगा, यहाँ पे ऑटोमेटिकली हमारे पास डी स्क्वायर के भी कम्बिनेशन बनेंगे, टू डी है तो यहाँ पे हमारे पास बनेगा फोर डी स्क्वायर, यहाँ पे भी हमारे पास फोर डी स्क्वायर बनेगा, यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा वन डी स्क्वेयर और यहाँ पे वन डी स्क्वेयर, तो ये हमारे पास सारों को प्लस करके आ जाएगा ten D square is equal to किसके था, वन थर्टी फाइव के। तो ये हमारे पास वन थर्टी फाइव के इक्वल आ गया। अब ये फाइव ए स्क्वेयर था, क्या था, फाइव ए स्क्वेयर। तो यहाँ पे सिंपल हमने क्या किया, ए की वैल्यू पुट कर दी, put value of A in this, ये बन जाएगा five square twenty five, twenty five one the one twenty five plus ten D square is equal to one thirty five, one twenty five इधर आके माइनस हो जाएगा, तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा ten, ten D square, D square is equal to ten over ten हो जाएगा। तो ये हमारे पास बहुत ही easy हो गया सवाल। तो डी आ जाएगा हमारे पास प्लस माइनस वन। इसे हम इक्वेशन नंबर टू का नाम दे लेते हैं। अब हमारे पास ए की भी वैल्यू आ गई, डी की भी वैल्यू आ गई। तो जो सबसे पहले हमने इक्वेशन सपोज की थी हम इसमें वो वैल्यू पुट कर देते हैं। अब हमारे पास वो जो सपोज थे ऊपर फर्स्ट में नंबर्स, उसमें जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ए की वैल्यू पुट की, क्या था, A minus two D, minus two D हमारे पास क्या है वन, फिर ए माइनस डी, फिर ए, फिर ए प्लस डी और ए प्लस टू डी। यहाँ तक समझ आ गई सारों को। ये क्या हो गया फाइव माइनस टू थ्री, ये क्या हो गया फाइव माइनस थ्री फोर, ये क्या फाइव सिक्स और सेवन। अब हमारे पास ये वो पांचों के पांचों नंबर आ गए जिनका सम करने पे आंसर आना था ट्वेंटी फाइव और जिनको मल्टीप्लाई करने पे आंसर आना था वन थर्टी फाइव। तो हमारे पास जो नंबर्स हैं वो आ चुके हैं। Hence the required numbers are, numbers are, ये हमारा आंसर है।